जय हिंद दोस्तों, लंबा इंतजार जेसी और जवानों का बहुत लंबा इंतजार है, वो खत्म हो गया है। और ये मेरे हाथ में है, ये किस तरह पार्ट ऑर्डर होगा और ये है कोर नोटिफिकेशन, जो कि एक पार्ट ऑर्डर करने की फर्स्ट इनिशियल प्रक्रिया होती है, जिसके लिए आपका हार्डशिप और रिस्क एंड Hardship Allowance रुका हुआ था, अनाउंसमेंट हो गया था, सब चीजें हो गई थी, बस इसके लिए कि एक पार्ट ऑर्डर पे किस तरह पैच बनता है और उसका इंतजार बाकी था। तो ये आपका आज इंतजार खत्म हो गया। ये चार पेज का ये लेटर है, मैं आपको बताऊंगा, आप मेरे साथ बने रहना, थोड़ा सा समझना कि आपने क्या कार्रवाई करना है, आपका अब क्या रोल है। बाकी ऑफिस का रोल है बट आपका भी रोल है कि क्योंकि आप फरवरी 2019 से एक दो पोस्टिंग आप कहीं ना कहीं मूव कर गए हो गए, उससे पहले बहुत सारी ऐसी चीजें हैं। और इसके लिए सबसे पहले मैं लेटर है adjutant general branch, additional director general MP MP 8, और ये जो काम करता है 9 नवंबर 2022 का सभी कमांड्स के लिए मेरे भाई। और लिखा amendment so and so revise risk and hardship allowance, further ये लेटर वगैरह सारा लिखा है, अमेंडमेंट किस तरह होना है, और इसका अपेंडिक्स जो कोड नंबर होते हैं 0085, आईए कौन सा ग्रुप मिला है इसको, पार्ट ऑर्डर के कंसर्न चीजें आईए, फिर डिस्क्रिप्शन में क्या डालना है, रिस्क एंड हार्डशिप, फिर description stand replaced with effect from 22 फरवरी, उसमें क्या क्या चीजों के बदले रिप्लेस कर रहा है, ध्यान रखना। आपका सीएमएफ है, सीएफ है, सीएफएफ है, एसएससीआईए और हाई एलटी के जो कंडीशंस हैं। फिर the modalities and guideline are as under, ये आपने समझना होता है। Capturing of corps notification HRMS main शब्द आ गया। Relevant detail of corps notification to be fed in HRMS as firstly actively, कैसे फेड करना है एचआरएमएस में। In case deployment of troops of the unit establishment at more than one location या RH factor multiple rows to be captured as per corps notification. अब ये इसमें हम बताएंगे कि कोर नोटिफिकेशन में किस तरह आपने कौन कौन सी रो भरनी है। आप लिखा है सीसेशन, कैंसल एंड रिपब्लिकेशन, उसको आ, अलग करना, कैंसिल करना और पार्ट ऑर्डर को रिपब्लिक कैसे हो इसके बारे में दिया है। Any field level CI allowance granted prior to the cut off date 22 February 2019 as per old descriptions will be ceased with effect from 22 February 2019 and all grant on cessation with effect from 22 February 2019 will be cancelled. Thereafter fresh grant will be published with effect from 22 February 2019 as per new description and illustration as the under. उन्होंने लिखा है कि पहले वाला है 22 फरवरी 2019 का कैंसिल करना है, फिर दोबारा पार्ट ऑर्डर करना है, कैसे करना है।
एस सी सी आई है, H U A C L है, C H F F है और सियाचिन है। डेट लिखा है, एक्शन टू बी टेकन क्या लिखना है, उसके आगे कैसे कैसे करना, मतलब एक एक स्टेप होते हैं जो इनिशियल पार्ट ऑर्डर करोगे और उसके बाद ये सारी कार्रवाई आगे जाती है। हम बोलते हैं हो गया बस, ऐसा नहीं है, क्लर्क को भी बहुत मेहनत करनी है अभी स्टार्टिंग में। इसमें लिखा है concurrent admissibly risk and RS allowance या रिस्क एंड सियाचिन अलाउंस जो भी आपके लिए हैं वो सब करना है। Publication strategy, initial grant, new newly inducted unit individual to be publish as per नया फॉर्मेट। नया है तो सब कुछ नया ही होगा, नए फॉर्मेट के हिसाब से। It is advisable publish few cases cessation and cancellation of old occurrence of regrant as per new format as a simple check and Dopplin programme के ऊपर जाकर के यदि किसी का भी है उसको कैंसिल कैसे करना है और दोबारा इस केस को कैसे नया अकरेंस रीग्रांट कैसे करना है उसके अंदर है। One simple check is successful Dopplin programme reflected country in month pay slip. एक बार डॉपलिन में सक्सेसफुल आ गया, आपकी नेक्स्ट आपकी पे स्लिप में ये क्रेडिट होके आ जाएगा। It may be ensured that cessation, cancellation, republication should be published as a same to part order necessary adjustment in the same monthly. मतलब आप जैसे जैसे आपका जाता रहेगा वैसे वैसे आपका आता रहेगा। H R M S patch number भी दिया है two point five zero and one two. Duly incorporated with the above amendment has been release on आठ नवंबर दो हज़ार बाईस को ए एस डी सी की तरफ से आ गया है। नीचे Ashwini Sharma brigadier, brigadier M P eight ने दिया। सब जगह कॉपी किया है, चाहे वो रिटायरी हो चाहे कहीं हो, क्वार्टर मास्टर ब्रांच। आप बिल्कुल बिल्कुल मैं आपके साथ स्क्रीनशॉट और पीडीएफ भी शेयर करूंगा, आप देख सकते हो, समझ सकते हो कि ये दो लेटर हैं। इसके बाद दो अपेंडिक्स हैं, पार्ट ऑर्डर है, आप देख सकते हो बिल्कुल इसमें लिखा हुआ है। ये होता है, आपने देखा होगा यूनिट में पार्ट ऑर्डर का क्या चीज होती है, सामने आप समझ सकते हो। रिस्ट्रिक्टेड आपने लिखा है ग्रुप, आपने लिखना वन अल्फा आई है जो भी इसमें डाल दिया, S O S number, last part order number, part order number, dated date, सीधा serial number, army number, description, date from, period, S R A, other allowances, granted का है, सीस का है, R one H one, R one H two, R two H three, जो भी है। और इस कॉलम में क्या क्या भरना है इनमें से सिलेक्ट करना है। लास्ट में है इसकी authority, reference, part order, causes, operation theatre, corps notification, corps notification date, unit notification serial number, area type, ये सारी फॉर्मेलिटी होती है। फिर नीचे लिखा है notes, the revise allowance applicable with effect from बाईस फरवरी दो हज़ार उन्नीस, from date will be the date induction into the qualifying area will be mention in column four. Column four में कैसे भरना है, डेट फ्रॉम, मतलब इस कॉलम को किस तरह भरना है इसके लिए पूरा नोट दिया है और सर्टिफिकेट दिया है क्या क्या आपने इनक्लोजर में भाई मेरे लगाने हैं। प्लीज सावधानी से करें, पैसे का सवाल है, सभी जेसीओ जवानों का बहुत दिनों का इंतजार है। हम चाह रहे हैं सबको धकाधक पैसे आए, सबको खुशी होती है कि नहीं यार बहुत सारी चीजें अटकी हैं, लोग रोज वीडियो सुनते, रोज हमें सुनना है कब आएगा कब आएगा, बस अब आ गया।
अब एक स्टेप और है कि बस आपके साथ पास क्रेडिट होना है और ये सेम ये पार्ट ऑर्डर है, इसको कैसे फिल करना है दोनों पार्ट ऑर्डर का, जो सारी चीज़ें हैं, ग्रांट का है, सीज का है, यानी ये सारी चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर की। बस आपने अलर्ट रहना है कि आप अपने बाबूजी से पूछना है कि मैं उस जगह आरआर में था, मैक्सिमम हमारे बच्चे आरआर या ब्रिगेड में हैं, वहां पर पक्का अपना चिट्ठी लिखा देना कि सर उस टाइम पे मैं वहां था तो इनिशियल जगह पे ही होगा या नहीं होगा। ये सारी चीज़ों में आपने थोड़ा सा अवेयर रहना, वेकअप रहना, जगते रहना और ये पूरे पार्ट ऑर्डर हो जाएंगे। और जैसे ही आप पार्ट ऑर्डर हो करके आप समझ सकते हो रिकॉर्ड जाता है, रिकॉर्ड से पीओआर में जाता है, पीओआर से सीधा आपका क्रेडिट होता है आपके बैंक अकाउंट में और पे स्लिप में आपका रिफ्लेक्टेड होता है। ये थी रिस्क एंड हार्डशिप के ऊपर फाइनल लड़ाई जो हुई आपकी जीत। धन्यवाद दोस्तों।